हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। और प्यारे बच्चों, यहाँ पर जो मैं महत्वपूर्ण प्रश्न बताने वाला हूँ इनको आप तैयार कर लेना। बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर क्या गारंटी है कि यही क्वेश्चन आएगा। एक चीज़ मैं बता दूं, हम जैसे टीचर केवल आपको एक एडवाइस दे पाते हैं, हम जैसे टीचर आपको एक राह दिखाते हैं, बल्कि ये नहीं कह सकते प्यारे बच्चों कि हम आपको हंड्रेड परसेंट वही क्वेश्चन दे देंगे जो कि annualexam में आएगा। ये वही टीचर कर सकते हैं जिनके पास पेपर होगा या जो पेपर बना सकता है। प्यारे बच्चों, एक टीचर आपको केवल गाइड करता है कि बच्चा लोग यदि अभी आप तक कुछ नहीं पढ़े हो अभी तक में, तो कम समय में इन, इन प्रश्नों को जरूर पढ़ लो, क्योंकि ये विगत वर्षों में पूछे गए हैं। अभी हम आपको सन भी दिखाएंगे कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसलिए आप लोगों को तैयार करना है, शुरू करना है, ठीक है। चलिए फटाफट तैयार करते हैं और यहाँ पर आंसर आप लोग लिख लीजिएगा जैसा भी हो, और कहेंगे तो टेलीग्राम पे भी मैं शेयर कर दूंगा। यहाँ पर ये जो पहला क्वेश्चन है, निबंध साहित्य का विकास क्रम, इनको कुछ भी नहीं पढ़ना है आपको क्योंकि समय बहुत कम है, भले ही आ जाए यार, लेकिन अभी वो चीजें पढ़ना है जो बहुत महत्वपूर्ण है। यहाँ पर देखो 2019 में आया था, आत्मकथा के दो लेखक लिखो, उनके नाम लिखकर आत्मकथा की दो विशेषताएं लिखो, ठीक है। तो देखिए आत्मकथा मतलब स्वयं का कथा, विशेषता बिल्कुल आप शाब्दिक अर्थ से निकालोगे ना कि आत्मकथा में लेखक अपनी ही कथा को लिखता है। शब्द से अर्थ निकालो, रटना नहीं है, बात समझो, समझ के जाना है बस, पेपर में अपने आप बनेगा। ट्रिक से लिखना सीखो, ट्रिक से लिखना सीखो। हिंदी आपको ट्रिक से लिखना होता है, तरीका होता है, रटना नहीं होता। आत्मकथा अपने बारे में जब लिखता है लेखक तो उसे आत्मकथा कहते हैं, और अपने बारे में लिखेगा तो पूरा याद तो थोड़ी रहेगा पीछे का, तो कल्पना समझ, मतलब कल्पना करके लिखेगा कि मैं ऐसा था, मैंने ऐसा किया था। तो विशेषता आत्मकथा में लेखक अपनी कथा कहता है, और आत्मकथा में जो कल्पना का समावेश होता है, मतलब काल्पनिक चीजों को, अपने ही जीवन का काल्पनिक, कोई भी व्यक्ति अपने संपूर्ण जीवन को याद थोड़ी ना कर पाता है, नहीं कर पाता जब तक वो लिखेगा नहीं। हर दिन वो लिखेगा कि मैंने आज ये किया तब याद होगा, नहीं तो विगत जितने दिन बीतता जाता है प्यारे बच्चों वो सब भूलता जाता है। दो लेखक याद कर लो, भारतेंदु, ठीक है, उसका रचना क्या है, कुछ आप बीती कुछ जग बीती। इसके ऑब्जेक्टिव भी आ जाते हैं, कुछ आप बीती कुछ जग बीती के लेखक कौन है, तो कुछ आप बीती कुछ जग बीती के लेखक भारतेंदु है। एक और लिख लो, बाबू गुलाब राय, मेरी असफलताएं, हम असफल हो जाते हैं तो बाबू गुलाब राय, बाबूजी गुलाब खाओ, ठीक है, ऐसे याद कर लो, बाबूजी गुलाब लाओ गुलाब खाओ, तो बाबूजी गुलाब राय, बाबूजी हरिवंश राय बच्चन यार सबसे अच्छा है। क्यों भूलूं, मतलब सॉरी, क्या भूलूं क्या याद करूं, क्या भूलूं क्या, परीक्षा टाइम चल रहा है, क्या भूलूं क्या याद करूं, हरिवंश राय बच्चन, ऐसे में आसानी से याद कर लोगे। भारतेंदु कुछ आप बीती तो कुछ जग बीती, ठीक है, याद हो गया ना बिल्कुल। जो आपका आत्मकथा होता है वो स्वयं का चीज होता है, मतलब स्वयं के बारे में लिखा हुआ कथा होता है, और जब स्वयं लिखेंगे तो कल्पना की प्रधानता रहेगी, यानी कल्पना का समावेश होता है। ओके, चलिए आगे हमारा अगला क्वेश्चन आपके लिए है प्यारे बच्चों, ये क्वेश्चन तैयार करना, रेखा चित्र किसे कहते हैं।
रेखा चित्र की विशेषताएं, दूसरा क्वेश्चन है, देखिए मैं केवल सिलेक्टेड क्वेश्चन कह रहा हूं, इन प्रश्न ऐसे प्रश्न आएगा। रेखा चित्र किसे कहते हैं, रेखा चित्र की विशेषताएं। तो किसी वस्तु या पात्र का आकर्षक ढंग से चित्रात्मक वर्णन ही रेखा चित्र कहलाता है। मतलब कोई भी घटना है उसको चित्र में समावेश करके वर्णन करना रेखा चित्र। किसी भी मार्मिक घटना, किसी भी सौंदर्य घटना, किसी भी घटना, कोई भी घटना हो रहा है उसको एक चित्र के माध्यम से वर्णन करना चित्र, रेखा चित्र कहलाता है। इसकी विशेषता देखो, रेखा चित्र विस्तृत होता है, रेखा चित्र किसी भी साधारण विषय पर लिखा जा सकता है, रेखा चित्र काल्पनिक भी हो सकता है। विस्तृत यानी बड़ा होता है रेखा चित्र, जैसे संस्मरण और रेखा चित्र में अंतर आता है, कभी-कभी आ जाता है संस्मरण और रेखा चित्र में अंतर, तो एक अंतर ऐसे हो जाता है, रेखा चित्र विस्तृत होता है, संस्मरण छोटा होता है। रेखा चित्र काल्पनिक भी हो सकता है, लेकिन जो संस्मरण होता है लेखक स्वयं अपने अनुभूति से लिखता है, किसी महान पुरुष से संबंधित हो सकता है। जैसे रेखाचित्र समान घटना भी हो सकता है, लेकिन जो आपका संस्मरण होता है एक महान पुरुष से संबंधित होता है। ऐसे याद कर लो, दो तीन अंतर तो यार आसानी से कर लोगे। मैंने क्या कहा, रेखाचित्र विस्तृत, संस्मरण छोटा होता है। एक और अंतर तैयार हो रहा है ना, याद कर लो, रेखाचित्र काल्पनिक भी हो सकता है, लेकिन जो आपका संस्मरण होता है ये लेखक का, अ, किसी महान पुरुष से संबंधित घटनाओं से संबंधित होता है। ये जो रेखा चित्र होता है किसी भी घटना पर लिख जा सकते हैं, लेकिन केवल संस्मरण जो होता है एक महान पुरुष से संबंधित होता है। ऐसे तीन अंतर बना लो, तीन अंक आएगा ज्यादा से ज्यादा। ओके, ये समझ में आया। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन कैसा आ सकता है। ये अगला क्वेश्चन देखिएगा, दो क्वेश्चन अभी हमने कहा आपको, संस्मरण किसे कहते हैं और संस्मरण की तीन विशेषताएं। ये दो क्वेश्चन बना, एक क्वेश्चन बनाओ इसको, संस्मरण किसे कहते हैं, संस्मरण के तीन विशेषताएं लिखो आप लोग। तो संस्मरण का अर्थ है भली बात याद रखना या याद करना। संस्मरण में लेखक स्वयं अपनी अनुभूति किसी वस्तु, व्यक्ति या घटना का आत्मीयता का कलात्मक रूप से विस्तृत, विस्तृत वर्णन करता है। इसका संबंध महापुरुष से होता है। शिवरानी जी की प्रेमचंद्र घर में संस्मरण साहित्य की अनूठी कृति है। अब देखो, इसको आप पढ़ लिए, याद नहीं हो रहा है, आपको याद भी नहीं करना है। संस्मरण आप लिखो, संस्मरण का अर्थ है भली भांति याद करना। संस्मरण में लेखक स्वयं के ज्ञान को किसी व्यक्ति विशेष के घटना का वर्णन करता है या स्वरूप देता है। संस्मरण का अर्थ है भली बात याद रखना। जो लेखक होता है अपने ही ज्ञान के माध्यम से, अपने अनुभूति के माध्यम से, अपनी क्षमता के माध्यम से किसी व्यक्ति विशेष की घटना का मार्मिक वर्णन करता है, वो हमारा संस्मरण कहलाता है। संस्मरण के तीन विशेषताएं याद करना है तो लेखक के स्मृति पटल पर अंकित किसी विशेष व्यक्ति के जीवन की घटनाओं का विवरण संस्मरण होता है। मैंने पहले ही बता दिया कि जो संस्मरण होगा किसी महान व्यक्ति के बारे में कोई भी घटना घटित होगा उसके बारे में लिखा गया घटना होगा। संस्मरण किसी महापुरुष या किसी विशिष्ट घटना से ही संबंधित होगा, ऐसे नॉर्मल समान घटना संबंधित नहीं होगा। संस्मरण संक्षिप्त होता है, छोटा होता है। मैंने भी तो बताया रेखा चित्र और संस्मरण में अंतर, रेखा चित्र विस्तृत होता है, संस्मरण छोटा होता है। ऐसे याद कर लो यार, रट्टा मत मारो बच्चा लोग, रट्टा मत मारो, समझो।
याद हो गया ना संस्मरण? संस्मरण मतलब ए, कुल मिलाकर के जब लेखक किसी व्यक्ति के विशेष घटना का वर्णन करता है, किसी महान व्यक्ति या किसी विशेष व्यक्ति के ही घटना का वर्णन करता है तो संस्मरण कहलाता है। छोटा होता है, संक्षिप्त होता है। देखिएगा ये क्वेश्चन हमारा पंद्रह सोलह सॉरी पंद्रह सोलह और चौदह में आया था। देख लो जरा, भारतेंदु युग के निबंधों की दो विशेषताएं। इस युग के भारतेंदु युग, इस युग के निबंध इतिहास, धर्म, समाज, राजनीति, आलोचना, यात्रा वृत्तांत, प्रकृति वर्णन, आत्मचरित, व्यंग, विनोद आदि नियमों पर आधारित है। कहावत, ये भैया ये देखो, ये कहावतों और मुहावरों का भरपूर प्रयोग किया गया। इसको किसी का भी विशेषता बोल देगा, किसी युग का, सब में मार देना। रस और अलंकार का विस्तृत प्रयोग किया गया, रस अलंकार सभी में होगा। ऐसा कोई भी भैया कहा निबंध होगा ही नहीं जिसमें रस अलंकार ना हो, कहावत मुहावरा ना हो। तो एक दो विशेषताएं तो ऐसा तुक्का मारो ना, तुक्का लिख देना, तुक्का, समझ रहे हो, तुक्का लिखना सीखो, विशेषता आ जाए कि भारतेंदु युग, द्विवेदी युग की चार विशेषता लिख देना। द्विवेदी युग में, इस युग में रस और अलंकार का विस्तृत वर्णन किया गया है, भरपूर यूज किया गया, भरपूर उपयोग किया गया है। कौन जानता है, वहां तो चेक करने वाला टीचर ही नहीं जानता होगा कि द्विवेदियों के कौन कौन से निबंध थे, द्विवेदियों के कौन कौन से मतलब कविता कहानी थे, कोई नहीं याद रखता है। तो ऐसे में एक दो आप ऐसे अपने लॉजिक से लिख सकते हो, नंबर नहीं करते बच्चे लोग, समझ रहे हैं। तो भारतेंदु युग की, जो भारतेंदु बहुत पुराने समय की, इसमें राजनीति, धर्म, समाज, प्रकृति, यात्रा वर्णन, सब कुछ वर्णन किया गया है। मुहावरों का, कहावतों का वर्णन है। अत्यधिक गंभीर विषयों को, आ, को भी इस युग में लेखकों ने सरल, सुबोध एवं मनोरंजन शैली से प्रस्तुत किया है। ये देखो, ये ये बिल्कुल लॉजिक क्वेश्चन है। गंभीर विषय, कोई भी विषय उसको लेखक ने सरल, सुबोध एवं मनोरंजन शैली से प्रस्तुत किया है। आप हर एक युग में लिख देना ना कि इस युग के कवियों ने किसी भी घटना को सरल एवं सुबोध तरीके से समझाने की कोशिश की है, बस ऐसे में मजा आता है यार लिखने को। हिंदी ऐसे ही लिखा जाता है, बिल्कुल रट्टा नहीं मारना है, ठीक। अगला क्वेश्चन आपको इसको भी तैयार करना है। रिपोर्ताज क्या है, देखो 2010, 12, 18 में आया था। रिपोर्ताज क्या है, उतना ही महत्वपूर्ण घटना नहीं है, लिखना चाहो तो लिख सकते हो। रिपोर्ताज शब्द की व्युत्पत्ति फ्रांसीसी शब्द रिपोर्ट से हुई है। रिपोर्ताज का अर्थ है घटना या विवरण। किसी घटना के वास्तविक वर्णन या विवरण को रिपोर्ताज कहते हैं, रिपोर्ताज कहते हैं। लिख लो, किसी घटना का वास्तविक वर्णन, वास्तविक वर्णन काल्पनिक नहीं होना चाहिए, वास्तविक ही होना चाहिए, काल्पनिक कल्पना की गई नहीं होना चाहिए। जैसे आप कहीं एक्सीडेंट देख रहे हो तो वो एक्सीडेंट के बारे में ही होना चाहिए, समझ रहे हैं। एग्जाम्पल के तौर पर यहां पर विशेषताएं भी देके रखा है। यह किसी घटना का वास्तविक वर्णन विवरण होता है। रिपोर्ताज वास्तविक घटना का विवेचन तथा विश्लेषण होता है। घटना का विवेचन मतलब विस्तृत वर्णन होता है। रिपोर्ताज में रेखा चित्र, कहानी तथा निबंधों की विशेषताएं भी पाई जाती है। मतलब जो कहानी की विशेषताएं रिपोर्ताज में ठोंक दो।
निबंध की विशेषता रिपोर्ताज में ठोंक दो, समझ रहे हैं ना। इनको अपने भाषा में लिखना है, नहीं बन रहा है ना पेपर में, इतना तो बन रहा है कि रिपोर्ताज एक वास्तविक घटना पर आधारित है, रिपोर्ताज एक वास्तविक घटना पर, इतना तो बनना चाहिए, समझ रहे हैं। रिपोर्ताज एक वास्तविक घटना पर आधारित है, और जब वास्तविक घटना पर आधारित है तो इसका विस्तृत वर्णन, इस रिपोर्ताज की जितने भी रचनाएं हैं उसमें विशेष रूप से महत्व दिया गया है। और कुछ नहीं बनता तो लिख देना, इसमें रोचक तथ्यों का प्रयोग किया गया है, सरल भाषा में समझाया गया है। अरे यार कौन देखने जाएगा, समझ रहे हो ना। लेखक धर्मवीर भारती, युद्ध यात्रा, शिवदान सिंह चौहान, शिवराज सिंह चौहान मत कह देना, ठीक है, शिवदान सिंह चौहान, लक्ष्मीपुरा, याद कर लो मुख्यमंत्री साहब के नाम पर, ठीक। इसके बाद शुक्लयुग की तीन विशेषताएं मत याद करो, शुक्लयुग के तीन निबंधकार इसको मत याद करो, लेकिन इसको जरूर याद कर लो भैया लोग। द्विवेदी युग की चार विशेषताएं, व्याकरण सम्मत भाषा का प्रयोग, गंभीरता तथा बौद्धिकता का अधिक, राष्ट्रीय भाव धारा में युक्त निबंध लिखे, लिखे गए, आलोचनात्मक निबंधों का विकास हुआ। इस युग में ज्ञान विज्ञान से संबंधित उच्च स्तरीय निबंधों की रचना की गई। भाई साहब मैं एक चीज और करना चाहता हूं, किसी का विशेषता आ जाए, अभी आया था, अभी आया था प्री बोर्ड में एक दो क्वेश्चन आया था, ऐसी विशेषताएं पूछे गए थे। आपसे नहीं बन रहा है ना, किसी का विशेषता बन रहा है, थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत बन रहा है, थोड़ा बहुत बन रहा है, बस लिख दो, लिख दो। तीन बोला तो तीन लिखी देना, चार बोला चार लिख देना। मैंने तो एक दो बता दिए भैया, इस, इस युग में मुहावरे और कहावत का विस्तृत प्रयोग किया गया है, रसछंद और इन इस युग में लेखकों द्वारा रसछंद एवं अलंकार का सुदृढ़ उपयोग किया गया है। अपने तरीके से लिखो, पेपर में लिखना, पेपर की बात कर रहा हूं, और आप लिख सकते हो। देखो ना, व्याकरण सम्मत भाषा का प्रयोग किया गया है। अब वही है ना, मतलब जितने भी लेखक द्वारा लिखा गया कहानी, कविता, निबंध, नाटक जो भी होगा, उसमें व्याकरण का बेहतरीन प्रयोग किया गया है, गंभीरता तथा बौद्धिकता का दिख रहा है। अरे ये सब लॉजिकल क्वेश्चन अभी भी विशेषता से बना सकते हो, बना लेना भाई साहब। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहां पर बनता है निबंध। इस क्वेश्चन को देख लो, निबंध को गद्य की कसौटी क्यों कहा जाता है, समझाइए। निबंध को गद्य की कसौटी क्यों कहा जाता है, यहां पर यह क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है। इस कथन का आशय है कि गद्य, सॉरी पद्य, गद्य है लेकिन यहां पे पद्य, इस कथन का आशय है कि पद्य की अपेक्षा गद्य लिखना अधिक कठिन काम है। पद्य की अपेक्षा गद्य लिखना अधिक कठिन काम है, क्योंकि दस पंक्तियों वाले काव्य में अगर एक भी पंक्ति अच्छी लिखी जाती है तो कवियों को वाहवाही मिल जाती है, किंतु गद्य में ऐसी बात नहीं होती। जब गद्य का एक एक वाक्य सुसंगठित एवं विचारपूर्ण होता है तब गद्य लेखक को वाहवाही मिलती है। मतलब पद्य में दस लाइन में से एक लाइन अच्छा लिख दिया तो भैया कवि को वहां पर वाहवाही मिल जाता है, लेकिन गद्य लिखने वाले लेखक को वाहवाही नहीं मिलती जब तक कि उसके सभी वाक्यों में एक ओज नहीं होता, एक सुसंगठित रूप से विचार भावपूर्ण नहीं होता।
गद्यों में निबंध लेखन और भी कठिन कार्य है। इनमें विचारों की तारतम्यता, रोचकता, स्वच्छंदता, आत्मीयता आदि का समावेश करना होता है, तभी निबंधकार प्रशंसा पा सकता है। यह कार्य सबसे संभव नहीं है, आ, इसलिए निबंध को गद्य की कसौटी कहते हैं। देख लो भाई साहब, कहने का मतलब हिंदी में जो हम निबंध लिखते हैं वो सरल काम नहीं है, वो कठिन काम है। किसी भी सामान्य लेखक के बस की बात नहीं होती, इस कारण इसे गद्य की कसौटी कहते हैं। क्योंकि प्यारे बच्चों, जब हम निबंध लिखते हैं तो उसके हर एक वाक्य में कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं एक विशेष रूप से रोचकता बनी रहनी चाहिए, तारतम्यता, स्वच्छंदता, आत्मीयता का समावेश हो, मतलब वो कुछ समझ में आए कि वाकई में कुछ है, तब उसे हम कह सकते हैं कि निबंध है। ठीक, ऐसे लिख लेना, अपनी भाषा में पढ़ लो, अपनी भाषा में लिख लेना। कहानी की परिभाषा, चार विशेषताएं मत लिखो, मत याद करो। और प्यारे बच्चों, अगला जो हमारा है यहाँ पे ये दो क्वेश्चन, जीवनी एवं आत्मकथा में अंतर। जीवनी किसी दूसरे द्वारा लिखी जाती है, जबकि आत्मकथा खुद के द्वारा लिखी जाती है। याद हो गया ना? अरे भाई, जीवनी किसी जीवन के बारे में वर्णन करना जीवनी हो जाता है, और आत्मकथा खुद के बारे में वर्णन करना। आत्मकथा में लेखक स्वयं के गुण दोषों का विवेचन करता है, जबकि जीवनी में दूसरे गुणों का विवेचन करता है। बिल्कुल ये तो सरल है यार, कोई मूर्ख भी एक बार पढ़ लेगा तो याद हो जाएगा जीवनी और आत्मकथा में। संस्मरण रेखा चित्र में अंतर मैंने पहले ही बता दिया, पहले ही बता दिया भैया। देखो भाई साहब, थोड़ा देख लो, संस्मरण व्यक्तिपरक होता है, जबकि रेखा चित्र लेखक तटस्थ होता है, यानी व्यक्ति से संबंधित होता है संस्मरण, जबकि रेखा चित्र किसी भी घटना का वर्णन होता है। संस्मरण अभिधा मूलक होता है, किंतु रेखाचित्र सांकेतिक तथा व्यंजन होता है। संस्मरण का संबंध प्रायः महापुरुष से होता है, पहले ही बताया। रेखाचित्र समान व्यक्ति से भी संभव हो सकता है, रेखाचित्र चित्र के माध्यम से वर्णन होता है। बस यार, सिंपल है। संस्मरण वैयक्तिक जीवन पर ही आधारित होता है, जबकि रेखाचित्र का आधार पर्यवेक्षण, विचार, तत्व तथा भावना और कल्पना हो सकता है। यार वही चीज है, सिंपल है, ठीक है। यहां तक समझ में आया? ये दो अंतर तैयार करना है, बिल्कुल अच्छे तरीके से नोट डाउन कर लो भाई साहब। देखो भाई, ये 2013 मैं पेपर दिया तब आया था। हिंदी साहित्य के दो कहानीकार जयशंकर प्रसाद, किशोरीलाल गोस्वामी, और उनकी एक एक रचना आकाशदीप पुरस्कार इंदुमती। किशोरीलाल गोस्वामी का रचना है इंदुमती। इसके बाद बच्चा लोग आपको ये क्वेश्चन तो 100% रूप से तैयारी करना है, कहानी और उपन्यास में अंतर यार, इसको तो नहीं छोड़ना है भाई साहब। उपन्यास बड़ा होता है, कहानी छोटा होता है, पात्रों की संख्या उपन्यास में अधिक होती है, कहानी में सीमित पात्र होते हैं। उपन्यास में कथा वस्तु का आकार व्यापक होता है, जबकि कहानी में कथा वस्तु संक्षिप्त होती है। प्रेमचंद के अनुसार उपन्यास एक बगीचा है, जबकि कहानी उस बगीचे का शौर्य भविका गुलदस्ता है। गोदान प्रेमचंद कृत एक उपन्यास है, जबकि हार की जीत सुदर्शन कृत एक कहानी है। याद कर लेना भाई साहब, इसको याद कर लेना, बिल्कुल आपको नहीं छोड़ना है। फिर इसके बाद एक और क्वेश्चन जो काफी ये भैया नाटक और एकांकी में अंतर। लो लो याद करो। अनेक अंक वाली रंग मंचीय विधा नाटक कहलाती है, जबकि एकांकी एक अंक वाली विधा है। पात्रों की संख्या अधिक होती है, एकांकी में पात्रों की संख्या सीमित होती है। संवाद की व्यापकता होती है, ज्यादा विस्तृत होता है, जबकि एकांकी में संक्षिप्त संवाद होता है। नाटक भैया बड़ा है तो एकांकी छोटा है। ध्रुव स्वामिनी एक नाटक है, जबकि पृथ्वीराज की आंख डॉक्टर रामकुमार वर्मा का प्रसिद्ध एकांकी है। इसके बाद लगभग क्वेश्चन इसमें समाप्त होते हैं। जितना मैं आज बताया भैया इतना तैयार कर लेना। नाटक एकांकी में अंतर आप कहोगे टेलीग्राम में शेयर कर दूंगा, आपकी बुक में हो सकता है ना मिले। और इतना सेलेक्टेड क्वेश्चन बिल्कुल नहीं छोड़ना आप लोग। और एक बार मैं कहता हूं, एक बार पढ़ के जाओ ना यार, पढ़ के जाओ, बस रट्टा मत मारो, एक बार पढ़ लो, आपसे बनेगा। और नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बच्चे लोग। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।